मुझे आज भी याद है वो Class 11th का पहला दिन, जब पहले दिन के अंदर मैं अपनी कोचिंग के अंदर गया था और 100 बच्चे और थे जो कि मुझसे पढ़ने में बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट थे। उस पहले दिन की एंजाइटी मुझे आज भी याद है, उस पहले दिन का डर मुझे आज भी याद है जब कोचिंग में सारे टीचर्स बड़ी तेज तेज पढ़ा रहे थे और उन बच्चों को समझ भी आ रहा था, जबकि मुझे ऐसा लग रहा था कि पता नहीं मैं कौन सी दुनिया में आ गया हूं, यहां पर तो सब इंटेलिजेंट हैं, ऐसे तो मैं इस एग्जाम को कभी क्लियर कर ही नहीं पाऊंगा। बट उसके दो साल बाद जब एग्जाम का रिजल्ट आता है तो शॉकिंगली उस एग्जाम जो कि आईआईटी जेईई है, जो कि इंडिया का टफेस्ट एग्जाम होता है, उसके अंदर मेरा तो सिलेक्शन हुआ, बट मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त थे जो कि पहले से टॉपर्स थे, बट उनका ये एग्जाम क्लियर नहीं हो पाया। पता है क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि उन्होंने कुछ गलतियां करी थी और वो गलतियां मैंने नहीं करी थी, जिस वजह से मेरा वो एग्जाम क्लियर हो पाया। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है Prashant, mentor of thousands of students. आज बात कर रहे हैं सभी Class 11th और 12th के स्टूडेंट्स के लिए कुछ ऐसी गलतियां बताऊंगा ना जो कि मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखी। अभी मैंने आपको एक कहानी सुनाई ना जो मेरी Class 11th की स्टोरी थी। ये जो स्टोरी थी ना, इससे आपको इतना तो समझ आ गया होगा कि कुछ गलतियां हैं जिनको अगर आपने अवॉइड करा तो आप बड़े-बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को इजीली क्रैक कर सकते हो, जैसे कि मैंने करा था। चाहे आप आईआईटी जेईई की तैयारी कर रहे हो, नीट की तैयारी कर रहे हो, या फिर आपके पास कॉमर्स है, ह्यूमैनिटीज है, फर्क नहीं पड़ता। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी Class 11th और 12th को बदल सकती है। एक एक करके वो गलतियां बताऊंगा और उनके सोल्यूशंस भी बताऊंगा, तो ध्यान से एक नोटबुक पेन लेकर आ जाओ और सारी चीजों को नोट करते रहो। पहली जो गलती थी वो थी टू मच कॉम्पिटिशन। देखो, जब मैं 11th के अंदर आया था ना तो मुझे डर तो लगा था, मुझे ऐसा भी महसूस हुआ था कि यार बच्चे तो बहुत इंटेलिजेंट हैं, मैं तो यहां पर टिक ही नहीं पाऊंगा, मेरा तो टेस्ट में मार्क्स भी अच्छे नहीं आते थे। बट मेरा ना माइंडसेट थोड़ा अलग था। मैं उस प्रकार का बच्चा था जिसको अपने से ज्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं थी। मुझे ऐसा नहीं लगता था कि मैं तो बहुत ही अच्छे मार्क्स ले आऊंगा। इससे फायदा क्या हुआ, जब भी जब भी मैं टेस्ट देता था तो मेरे मार्क्स कम आते थे, और जब मेरे मार्क्स कम आते थे ना तो मुझे उतना बुरा नहीं लगता था। क्यों? क्योंकि मुझे तो पहले से पता है ना, मैं तो एक एवरेज बच्चा हूं, मैं तो एक नॉर्मल बच्चा हूं, तो मुझे डर नहीं लगता था। जबकि वो जो कुछ बच्चे हैं ना, कुछ टॉपर बच्चे हैं ना, उनके साथ क्या प्रॉब्लम होती थी, तुम्हारे साथ भी प्रॉब्लम होती होगी। जैसे मान लो तुमने टेस्ट दिया, जैसे ही तुम्हारा टेस्ट हुआ तुम्हारे इसके अंदर रैंक आती है, मार्क्स आते हैं, फिर तुम उस मार्क्स को देखते हो और घबराने लगते हो, तुम्हें डर लगने लगता है। और वो जो डर है ना, वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि वो डर मुझे कभी महसूस नहीं हुआ, बट मेरे बहुत सारे दोस्तों को महसूस हुआ, जिसकी वजह से क्या हुआ ना, उन्होंने आगे टेस्ट देना ही छोड़ दिया। यानी बहुत सारे उनके एग्जाम थे जिनके अंदर उन्होंने टेस्ट के अंदर अटेम्प्ट ही नहीं करा, वो टेस्ट के अंदर प्रेजेंट ही नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? क्योंकि उन्हें डर लगता था। उन्हें यह लगता था टेस्ट तो दे देंगे बट अगर मार्क्स अच्छे नहीं आए तो क्लास के बीच में मेरी क्या इज्जत रह जाएगी, उन्हें ऐसा लगता था। जबकि मैं जो था, मैंने तो अपने आप को एवरेज मान रखा था, तो मैं सोचता था क्या ही होता है, है ना, क्या ही दिक्कत है, थोड़े बहुत मार्क्स कमाएंगे, रैंक नीचे आएगी, ठीक है, क्या ही होता है, चार लोग देखेंगे हंसेंगे, उससे क्या ही फर्क पड़ता है, है ना। अगर आपका मेरा जैसा माइंडसेट है तो आप एकदम सही पाथ पे हो, बट अगर आपका ऐसा माइंडसेट है ना कि आप टेस्ट के मार्क्स देख के आप डर जाते हो, डिप्रेस हो जाते हो, आपको बहुत ज्यादा डर लगने लगता है, then आप गलत पाथ पे हो, आप बहुत बड़ी गलती करने जा रहे हो और यही गलती आपको डुबा देगी। तो सोल्यूशन क्या है? पहली चीज, माइंडसेट को सही करो, मार्क्स कम आते हैं कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी चीज, तुम्हें ऐसा लगता है ना लोग देख रहे हैं अरे मेरी इज्जत क्या रह जाएगी, अरे दोस्त बात को समझ, तुम अभी इलेवन ट्वेल्थ के अंदर हो, ठीक है, तुम्हारी रैंक आ रही है 100 बच्चों के बीच में, 200 के बीच में, मान लो कोई बड़े इंस्टीट्यूट के अंदर हो तो 1000, 2000, 5000, 10,000 के बीच में, उससे ज्यादा तो नहीं आ रही। यानी आपकी रैंक केवल और केवल 10,000 बच्चों को पता है। दुनिया में लोग कितने हैं? बहुत है, बहुत है। तुम्हारी इज्जत 10,000 बच्चों के बीच में ऊपर नीचे जाए उससे क्या फर्क पड़ता है? जिस दिन तुम एग्जाम क्लियर कर लोगे ना, जिस दिन तुम इस एग्जाम को क्रैक कर लोगे ना, तब कोई नहीं पूछेगा तुम्हारे टेस्ट 1 में कितने मार्क्स आए थे, तेरी कोचिंग के टेस्ट 2 के अंदर कितने मार्क्स आए थे, ये बता। तुमसे बस इतना पूछा जाएगा तेरे एग्जाम क्लियर हुआ था नहीं हुआ था, या फिर तेरी परसेंटेज कितनी आई थी, बस इतना पूछा जाएगा। तो पहली चीज, ये जो टू मच कंपटीशन तुम बोलते रहते हो ना, इस माइंडसेट से बाहर निकलो। इतना मान लो मार्क्स अच्छे आते हैं बढ़िया बात है, नहीं आते कोई दिक्कत नहीं है, सारे के सारे टेस्ट तुम्हें अटेम्प्ट करने हैं। ऐसा एक भी टेस्ट नहीं होना चाहिए जो कि तुम छोड़ो। अगर तुमने एक भी टेस्ट मिस करा यानी तुम नीचे गिरने लगोगे, इस बात को याद रखना। इस वजह से इस माइंडसेट को आज से याद कर लो। अगला, अगला पॉइंट आ जाता है टाइम टेबल बनाना। ये बहुत बड़ी गलती है जो कि मेरे टॉपर दोस्त किया करते थे, ठीक है, और उनका सिलेक्शन भी आखिरी में नहीं हो पाया। ये गलती क्या है, इसके अंदर बच्चे क्या करते हैं ना, 10वीं तक बच्चे टाइम टेबल बनाते थे, बट 11th में टाइम टेबल बेटा नहीं बनाना होता, 12th के अंदर भी नहीं बनाना होता। बेसिकली बच्चों को ये लगता है कि टाइम टेबल का मतलब है कि लिख लिया कि 9 से 10 ये करेंगे, 10 से 11 ये करेंगे, 11 से 12 ये करेंगे, ऐसा एक टाइम टेबल बना लिया। टेंथ तक ये टाइम टेबल अच्छा है, बट इलेवन ट्वेल्थ में आते ही ये टाइम टेबल एकदम बेकार है। क्यों? तुम क्या सोच रहे हो, तुम ये सोच रहे हो कि मैं ना 10 से 11 ना फिजिक्स पढ़ लूंगा, फिजिक्स के क्वेश्चन सॉल्व कर लूंगा, है ना, या फिर अकाउंटेंसी कर लूंगा, तुम ये सोच रहे हो। जबकि जब तुम पढ़ने बैठोगे ना तो शायद फिजिक्स सॉल्व करने में तुम्हें 2 घंटे लग जाएं, एक की जगह, एक की जगह 2 घंटे लग जाएं तुम्हें, है ना। ऐसा भी होता है कि एक क्वेश्चन तुम सॉल्व कर रहे हो और उस एक क्वेश्चन के अंदर कभी कभार 5-10 मिनट भी लग जाते हैं, ऐसा भी होता है, है ना। तो तुम्हारा 1 घंटे के अंदर आप 2 घंटे कर रहे होते हो, ऐसा भी हो जाता है। तो अगर आप ऐसा एक टाइम टेबल बना रहे हो तो आप एकदम फेलियर के कगार पे हो। ऐसा काम ना करो। अब से करना क्या है, सिंपल सी स्ट्रेटेजी है, हर वीडियो में बोलता हूं, मेक क्या टारगेट्स, है ना। इस टाइम टेबल को कट करके यहां पर लिख दो क्या टारगेट, ठीक है। अब से हमें क्या बनाना है, अब से हमें टारगेट बनाने हैं। कैसे टारगेट बनाने हैं भैया, थोड़ा आइडिया दे दो। देखो अब तुम्हें बस डेली, तुम्हें डेली ये लिखना है कि आज मुझे क्या करना है। और याद रखना टारगेट हमेशा कम रखना, टारगेट कभी भी ज्यादा मत रखना। अगर तुमने टारगेट ज्यादा रखे कभी भी अचीव नहीं कर पाओगे। कम टारगेट्स रखो। जैसे कि ये मेरी नोटबुक है, इसके अंदर मैंने टारगेट लिख लिया। पहला टारगेट है मेरा यार फिजिक्स मुझे आज पढ़नी है। दूसरा टारगेट है मेरे केमिस्ट्री का एक चैप्टर का मुझे रिवीजन करना है। बस इतना ही टारगेट रखो, ज्यादा टारगेट मत रखो। जितना आप ज्यादा टारगेट रखोगे उतना कम चांसेस होंगे उसे अचीव करने की। और जब आपसे वो अचीव नहीं हो पाएगा तो आपका दिमाग आपको बोलेगा अरे यार तू तो कितना बेवकूफ है, तुझसे तो अचीव ही नहीं हो पाया, और तुम इस टारगेट को बनाना ही बंद कर दोगे अगले दिन से। होता है ना, होता है ना। इस वजह से कम से शुरुआत करो। शुरू में कम टारगेट दो, बाद में ज्यादा दे देना, 2-3 दिन में और ज्यादा दे देना, 10-15 दिन में और ज्यादा दे देना, इंक्रीज करो, पर शुरुआत में 1-2 टॉपिक्स दो, बस इतना टारगेट हमें रखना है। चलिए अगली जो गलती है वो क्या है, फॉलोइंग टू मच बुक्स, या फिर इसको मैं एक और भाषा में आपको समझाता हूं। मेरा एक बहुत अच्छा मित्र था, है ना, उसका भी सिलेक्शन नहीं हो पाया, है ना, बट उसकी ना एक बहुत बेकार आदत थी। टेंथ तक क्या होता है ना, बच्चे टीचर को कुछ भी नहीं समझते कि अरे दसवीं तो पढ़ा रहा है, इसको कितना ही आता होगा, ठीक है। और यही आदत वो ग्यारहवीं में सेम करने की मिस्टेक कर देते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि किताबों में सारा ज्ञान है, बट उन्हें जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो तो एकदम बेवकूफ है। ऐसा तुम भी सोचते होगे, है ना। कितनी बार हमें लगता है अरे टीचर तो बेकार से है, इनको कहाँ पढ़ाना आता है, ये तो बहुत बेकार सा पढ़ा रहे हैं, ऐसा हम बोल देते हैं कभी कभार। बट रियलिटी क्या है, वो टीचर आपको हर एक चीज पढ़ाते हैं। एंड अगर तुमने अपने टीचर को अंडर वैल्यू करा, यानी आपको ऐसा लगने लगा कि सब कुछ किताबों में है, तब आपका फेलियर, आपका डाउनफॉल शुरू हो जाएगा। याद रखना, ज्यादा किताबों को यूज मत करो। जो आपके टीचर बोल रहे हैं क्लास के अंदर, आपकी ऑनलाइन ऑफलाइन क्लास के अंदर, केवल उन्हीं किताबों को उठाओ, उनको सॉल्व करो। मैंने कितने ऐसे स्टूडेंट्स को देखा है जो दस किताबें ला लेंगे, इतना बड़ा बंडल बंडल है ना। मैंने भी मिस्टेक करी थी, मैं खुद बता रहा हूं, मैंने भी शुरुआत में मिस्टेक करी थी, बट मुझे 12th तक समझ आ गया कि बहुत बड़ी गलती थी। मैंने भी ये करा था, मैंने दस बारह किताबें रख दी और मैं अपनी जो कोचिंग की जो डीपीपी मिलती थी ना, उन डीपीपी को ही सॉल्व नहीं करता था। तो क्या फायदा उन किताबों का, वो किताबें मैंने कभी छुई नहीं। 12th के अंदर मैंने क्या करा, 12th के अंदर मैंने कोई किताब नहीं ली, मैंने सिर्फ और सिर्फ ली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। मैंने उठाए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, सॉल्व करना शुरू करा, अपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज करा, लेक्चर्स को देखा जो मेरे टीचर पढ़ाते थे, साथ साथ में कुछ कुछ कॉन्सेप्ट को रिवाइज करा और उसके साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करे। जितने ज्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो सकते थे मैंने उतने लगाए। अगर आप इतना भी कर लोगे, एनसीईआरटी साथ साथ में ऑब्वियसली एनसीईआरटी वगैरह और ये सब, अगर आप इतना कर लोगे, मैं सच बता रहा हूं, हो जाएगा। दस किताबें लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। बहुत बड़ी मिस्टेक है जो कि हर एक स्टूडेंट करता है। अगली मिस्टेक देखते हैं। अगली मिस्टेक है मेरी, एक सब्जेक्ट को बहुत इंपॉर्टेंस देना। ऐसा हम ना बहुत बार करते हैं और मैंने ऐसा बहुत स्टूडेंट्स को भी देखा है। जैसे कि एक स्टूडेंट को मैथ बहुत पसंद है, एक को केमिस्ट्री बहुत पसंद है, एक को फिजिक्स पसंद है, एक को कोई और सब्जेक्ट पसंद है। अब हम क्या करते हैं ना, क्योंकि हमें वो सब्जेक्ट पसंद है तो हम दिन में मान लो चार घंटे पढ़ रहे हैं, उन चार घंटे में से हम तीन घंटे इस सब्जेक्ट को पढ़ते हैं और एक घंटे हम बाकी के सब्जेक्ट्स को पढ़ते हैं। अगर आप भी ये कर रहे हो तो आप भी डाउनफॉल पे हो। क्यों? क्योंकि देखो, सब्जेक्ट से प्यार करना अच्छी चीज है, बट अभी तुम्हें कुछ एग्जाम्स को क्लियर करना है, अभी तुम्हें परसेंटेज लेके आनी है और परसेंटेज लाने के लिए तुम्हें सारे सब्जेक्ट्स को बराबर पढ़ना पड़ेगा। और इवन जो तुम्हारे वीक सब्जेक्ट्स है ना, जो कि तुम्हें पढ़ने का बिल्कुल मन नहीं करता, अगर तुम उन्हें ज्यादा पढ़ोगे तभी तुम्हारे मार्क्स इंप्रूव होंगे। समझ पा रहे हो? अगर तुम्हें फिजिक्स पसंद है, अगर तुम पूरे दिन फिजिक्स ही पढ़े जा रहे हो, क्या फायदा? फिजिक्स में तो तुम्हारे नंबर आ ही जाएंगे क्योंकि तुम्हें वो पसंद है। अब तुम वो पढ़ो जो कि तुमसे नहीं हो पाता, यानी मैथ्स पढ़ो। अगर तुम्हें मैथ्स बिल्कुल पसंद नहीं है, मैथ्स पढ़ो, दिन में तीन तीन घंटे बैठ के मैथ्स पढ़ो। यही तो है, है ना। अपने अंदर आग लाओ कि नहीं मैथ्स ही पढ़ेंगे, अब चाहे कुछ हो जाए। मैथ्स बिल्कुल पसंद नहीं है, नहीं अब बैठ के आज तो मैथ्स ही पढ़ना है, ये करना स्टार्ट करो। जब तुम ये करना स्टार्ट करोगे ना, तुम्हारे वीक टॉपिक्स भी स्ट्रांग होते जाएंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। और जो लास्ट ऐसी मिस्टेक जो कि मैंने करी और मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं मिस्टेक कि तुम मत करना, जो कि है बैकलॉग। यानी मुझे क्या लगा, टेंथ तक मुझे ऐसा लगता आ रहा था बैकलॉग क्या ही होती है, एग्जाम से एक दो रात पहले बैठेंगे, रिवाइज करेंगे, पढ़ाई वढ़ाई करेंगे और एग्जाम दे देंगे, अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। बट 11th 12th के अंदर बैकलॉग मत होने देना। क्यों? क्योंकि इसके अंदर अगर आपने एक लेक्चर में मिस कर दिया, एक लेक्चर, मैं सच बता रहा हूं, अगर आप ट्यूशन कोचिंग ऑनलाइन क्लास के अंदर जाते हो, अगर आपने एक या दो लेक्चर मिस कर दिए ना, मैं सच बता रहा हूं आपका पूरा का पूरा कोर्स पीछे छूट जाएगा, क्योंकि सारे लेक्चर लिंक्ड होते हैं, है ना। एक चैप्टर के बारह बारह पंद्रह पंद्रह लेक्चर होते हैं। अगर आपने एक लेक्चर भी छोड़ा फिर आपको आगे का समझ नहीं आएगा, उससे आगे का समझ नहीं आएगा, उससे आगे का समझ नहीं आएगा और आपका पूरा चैप्टर खराब हो जाएगा। ये मुझे समझ में आया 11th में, ये गलती मैंने करी थी, है ना। उस समय पर मुझे लगता था कोई बात नहीं, एक ही तो क्लास मिस हुई है, मुझे अपने दोस्त के बर्थडे में जाना था, एक ही तो क्लास मिस हुई है, क्या हो गया। बट जब मैं वापस आया तो मुझे समझ आया अब तो कुछ ही नहीं समझ नहीं आ रहा क्लास के अंदर, ये क्या हो गया। तब से मैंने क्लास मिस नहीं करी, है ना। 11th के अंदर फिर भी करी थोड़ी बहुत क्लास मिस, बट 12th के अंदर तो मैंने एक दिन क्लास मिस नहीं करी, हर रोज गया मैं। ये कंसिस्टेंसी लानी पड़ेगी, अगर तुम बैकलॉग बनने दोगे ना तो बेटा बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये पांच गलतियां थी, अगर तुम इनको नहीं करते, मैं सच बता रहा हूं, तुम किसी भी एग्जाम को, चाहे तुम ह्यूमैनिटीज के हो, कॉमर्स के हो, साइंस के हो, किसी भी एग्जाम में बहुत अच्छी परसेंटेज लेकर आ सकते हो। ऑन this note शुक्रिया एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट में जरूर बताना। Take care.